वेलकम टू नेक्स एक्जाम आज है 22 जनवरी 2023 और 22 जनवरी 2023 से करेंट अफेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुशिन बन सकते हैं चारे में इस वीडियो में डिसक्स करेंगे और हर कुशिन से रेलेटेड इंपोर्टेंट फैक्टिव में आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वाध्यान से देखिए लास्टम में आपसे कुशिन पूछूँ और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है आज किस वीडियो के पीडियो फाइल आप इस वीडियो के डिसक्सम से डाउनलोड कर सकते हैं पीडियो आप हमारे टेलेग्राम गुरूप से टेलेग्राम गुरूप पर आपको सारी पीडियो एक साथ मिल जाएंगी और टेलेग्राम गुरूप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिसक्सम में दे दिया है तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलेग्राम गुरूप जाइन कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशिन है हाली में किस देश के राष्ट पती गड़तंत्र दिवस परेड में मुख्य अथिती होंगे तो इस बार हमारी गड़तंत्र दिवस परेड में मिस्र के राष्ट पती मुख्य अथिती होंगे तो इस कुशिन का बे अप्शन सही है मिस्र के राष्ट पती अब्दु मिस्र की करंसी क्या है एजिप्टियन पॉंड और मिस्र के प्रिजेंट टाइम पर राष्ट पती हैं अब दिल फत्य है अलसिसी और ये पहली बार है जब मिस्र के राष्ट पती हमारे गड़तंत्र दिबस परेड़ पर मुख्य अथिती होंगी अच्छा आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 40 यह लाइक का तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है अलपो लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक और सेर जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ डेली मौनिंग मोट का सबसे पहले अपने लेक टार्गेट फिक्स करो चाहे छोटा साई टार्गेट फिक्स करो लेकिन डेली मौनिंग मोट कर सबसे पहले अपने लेक टार्गेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टार्गेट को अचीब करने में लगा दो आपक सेग घहराई परिस्ते मेंत्रो इस टेसं मनेंगा तो इसकोष्णन का से ऑप्सण सही ये लगबक 33.1 मीटर की गहराई पर बने ऐक 33.1 मीटर या निकी 108.59 फीट जमीन के अंदर 108.59 नौ फीट पर ये मेट्रो स्टेशन मनेगा और ये देश का सबसे गहराई परिस्तित मेट्रो स्टेशन होगा ने हिशिन, हाली बारत और किस देश के बीच पहला सयूट अब्यास, साइकलोन फस्ट, जैसल मेर मेर में आयोजित किया रहा है, तो अभी अपने देश भारत और म किस्र के बीच पहला सायों तब्या साइक्लोन फस्ट राइस्तान के चैसल मेर में आयुजित किया रहा है तो इसकुषिन का बे आप्सन सही है ने क्युषिन है हाली में वेदानता केरन ओयल एंड गैस के नए प्रमुक कौन बने हैं तो अभी निक वाकर वेदानता केरन ओयल एंड गैस के नए प्रमुक बने तो इसकुषिन का से ओप्सन सही है यह निक वाकर और यही बेदानता केरन ओयल एंड गैस के नए प्रमुक बने हैं अच्छा अभी नए उपराश्टी सुरक्षा सलाकार यानि कि डिप्टी एन ऐसे पंकज कुमार सिंग बने हैं बियारों सियाचित में तैनात होने वाली पहली मैला अधिकारी सुरभी जख मोला बनी है रत्न एबम आबुश्र परिसद के चेर्मेन संयम महरा चुने गए बारत पेने सीयों के रूप में नलिन नेगी को नियुक किया है सियाचित में तैनात होने वाली पहली मैला अधिकारी सिवा चोहान बनी है, पंकज मोहन ने भारती बायुसिना की पश्मी कमान सबाली है, और उत्तरपदेश की पहली महिला पुलिस कमिजनर लक्षमी सिंग बनी है, ये अभी recent appointment है, ये आपको याद रखने है, ने क्यूशन है, हाली में प्रभा बेन सोभग चंत सहा का निधन हुआ है, पे कौन थी, तो प्रभा बेन सोभग चंत सहा, ये एक सामाजिक कारिकरता थी, और अभी इनका निधन हुआ, तो इसकूशन का बे आपसिन सही है, ये थी पदम स्रीप पुरुसकार से सम्मानित दादरा नगर हबेली दवन दीप की सामाजिक कारिकरता, प्रभा बेन प्रभा बेन सोभग चंत सहा, इनका अभी निधन हो गया है, ने क्यूशन है, हाली में बारत का सबसे मजबूत ब्रांड कौन सा बना है, तो अभी रिलाइंस जीओ, बारत का सबसे मजबूत ब्रांड बना, तो इसकूशन का ए आपसिन सही है, और ये बैस्विक किस तर पर नोमे नमबर पर रहा है, इंडिया में ये सबसे मजबूत ब्रांड बना है, और बैस्विक इस तर पर ये नोमे नमबर पर रहा है, ने क्यूशन है, हाली में इंडिया पोस्ट ने किस राज में पार्सल की डिलिवरी के लिए तरंग मेल सेवा शुरू की है, तो अभी सेवा यानि कि समुद्री मार्ग से पारसल और मेल को पहुंचाना इसमें क्या होगा जो नॉर्मल डिलिवरी का टाइम आठ से दस घंटे लगता था वो अब गट के दो से तीन घंटे हो जाएगा यानि कि समुद्री मार्ग से पारसल की डिलिवरी होगी तो इंडिया पोस्ट ने गुजरात में पार्षर की डिलिवरी के लिए यह तरंग मेल सेवा सरु की है अब गुजरात तो यह है मैप में गुजरात की केपिटल क्या है गांदी नगर गुजरात के चीपनिश्टर कौन है बूपेंद्र भाई पटेल और गुजरात की गवर्नर कौन है आचार देप्रत अचार अभी पसुओं के लिए भारत के पहले आई बी एफ मोबाईल यूनिट की सुरुआत गुजरात में की गई गुजरात बिधान सबार ने अनदिकरत बिकास नियमितीकरड बिद्यक पारित किया अडानी नियू इंडस्टीज ने गुजरात के मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टर्वाइन इस्तापित किया है गुजरात में बिश्व का सबसे बड़ा पांडुलीपी ग्रंथाले बनाये जा रहा है और प्रदानवंत्री मोदी ने गांधी नगर में मिसन इस्कूल अफ एक्सिलेंस लॉंच किया अचा गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है ये एसियाटिक लॉइंस के लिए फामेस है सरदार सरूबर डेम है, नल सरूबर लेक है, थूल लेक है, कंकडिया लेक है और खिजाडिया लेक है इतना आपको गुजरात के बारे में याद रखना है ने क्यूशन है अब त्रिपुरा के चीपनिष्टर कौन है, मानिक शाह और त्रिपुरा की गवर्नल कौन है, सत्ति देव नाराइन आरया अभी चुनाव आयोग ने, त्रिपुरा में मिशन 9-9 शुरू किया ये मैक्सिकमम बोटिंग परसेंडिज के लिए है अच्छा, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोटल लॉंच किया त्रिपुरा सरकार ने अर्न बिदलर्न योजना शुरू की त्रिपुरा सरकार ने मुबाइल पसु चिकित सा ज्वास्त सेवाएं शुरू करने की गोशना की त्रिपुरा सरकार ने मुख्यमंत्री चास्रमी कल्यांट प्रकल प्योजना शुरू की दूसरे बांगलादेश फिल्मोट सबका उद्गाटन अगरतला में हुआ और चबालिसमा कोक बुरुक दिवस ये 19 जिन्वरी को त्रिपुरा में मनाया गया ने खुशिन है हाली में सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्ताबेच प्रदान करने वाला देश का पहला जिला कौन सब ना है तो सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्ताबेच प्रदान करने वाला देश का पहला जिला बना है केरल का वाइनाड जिला तो इसकुशिन का है a option से ये इसमें क्या है आदिवासियों के पास सब भी मूल डॉक्यूमेंट अब एबिलेबल है जैसे आदार कार्ड है पैन कार्ड है मूल निवास है बोटर कार्ड है रासन कार्ड है इस तरह के सब भी मूल दस्ताबेज हर आदिवासि के पास एबिलेबल है और ऐसा पहला जिला और यहीं पर राउल गंदि जी सांसद हैं अच्छा केरल में है तो यह है मैप में केरल के केपिडल क्या है तिरुवनंत पुराम के चीपनिश्ट कौन है पेनराई बिजियन और केरल की कौन है आरेफ मोहमत का आरेफ मोहमत खान नहीं अभी केरल में वन स्कूल बन आईएस यो क्या गया। केरल सरकार ने मलेका सारा भाई को केरल कलामनडल का कुलपति निउक्त किया, और केरल ने वर्ल्ड ट्रेवल Μार्ट में Responsible Tourism Global Award जीता है। अच्छा केरल की बात है केरल में अनाय मुडि सोला निसलन पार्क है, मती केटम सोला निसलन पार्क है, पंबडम सोला नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है अचा केल में सांत गाटी है और पेरियार बनजीव अब्यारंड है ने क्यूशन है, हाली में भारत ने किस देश को खेल के बुन्यादी धांचे के लिए 40 मिलियन डॉलर की सुविधा प्रदान की है तो अभी अपने देश भारत ने मौलडीव को खेल के बुन्यादी धांचे के लिए 40 मिलियन डॉलर की सुविधा प्रदान की तो इस कुश्चिन का बे ओप्सन सही है अब Maldip को प्रदान की तो ये है मैप में Maldip Maldip की केपिटल क्या है? माले Maldip की करन्सी क्या है? Maldivian रूफिया और Maldip के प्रजेंट टेम पर प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम महम्मद सोले कौन है? इब्राहिम महम्मद सोले Next question है अबी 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 अमबेका सुथन वंगड ने उड़क कुझल पुरुसकार जीता है 2022 के लिए एकलब पुरुसकार से पंकर अडबानी को सम्मानित किया गया Rising Star of the Year पुरुसकार के लिए अंतिम पंगाल को नामित किया गया अबनी लेखरा को पैरा Sports Person of the Year का पुरुसकार मिला है और गांदी मंडेला पुरुसकार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया नए क्यूशन है हाली में Chris Hipkins किस देश के नए प्रदानमत्री बनेंगे तो अभी Chris Hipkins ये New Zealand के नए प्रदानमत्री बनेंगे तो इस क्यूशन का बे आप्सन सही है मैंने आपको बताया था कि न्यूजिलेंड की जो अभी प्रदानमत्री जे सिंडा आरडन इनोंने अगले महीने इस्तिफा देने की कोशन की है अब इनके इस्तिफे के बाद न्यूजिलेंड के नए प्रदानमत्री Chris Hipkins बनेंगे ये है Chris Hipkins अचा न्यूजिलेंड तो ये है न्यूजिलेंड की केपिटल के है वैलिंग्टन न्यूजिलेंड की करंसी के है न्यूजिलेंड डॉलर और न्यूजिलेंड की अभी प्रदानमत्र जे सिंडा आरडन है अचा लियो बडाड कर आयलेंड के दूसरी बार प्रदानमत्री चुने गए है दीना बुलुआटे पेरू की पहली महिला राष्टपती बनी है कासिम जोमाट टोकायब को कजाकिस्तान का फिर से राष्टपती चुना गया है स्लोबेनिया की पहली महिला राष्टपती नतासा पर्क मुसर बनी है इजरायल के नए प्रदान मंतरी पेंजामिन नेत नियाओ बने है और लुइस इनाशियो लूलाड्या सिल्वा ये ब्राजील के नए राश्ट पती बने है तो ये अभी रीसेंट राश्ट पती और प्रदान मंतरी हैं ये आपको याद रखने है ने क्यूशन है आली में किस राजिके मुख्यमंत्री ने अंतरास्ती सिल्फ सिखर सम्मेलन का उद्गाटन किया तो अभी उडिशा के चीपनिष्टर नबीन पटनायक ने उडिशा के जाजपुर में अंतरास्ती सिल्फ सिखर सम्मेलन का उद्गाटन किया उसकुशन का बे options अखिये अप उडिशा तो यह है मैप मेंुडिषा दो यह है अब होस्टा केपिटल के हैं बोबने सके चीफनिस्टर कौन है नभीन प नाएक और मनें रखांगर अबी पंद्रे में विश्शुकप का उद्गाठन कटक में हुआ विंटेज बहानों के लिए अलग पंजी करण करने वाला पहला राज उडिशा बना है उडिशा सरकार ने लंपी तोचारों का निसुलक टीका करण करने की गोश्ण की उडिशा सरकार ने राज जिको 2023 तक सलम मुक्त बनाने की गोश्ण की है और उडिशा की मुक्ही मंत्री ने मुक्ही मंत्री सिक्षा पुरुसकार योजना की सुरुगात की है अच्छा उडिशा की बात है तो सुनाबेडा, कुठागड, नलवन, बैसिपल्ली और देवरीगड ये उडिशा की important wild century है उडिशा में लेंगराज टेंपल है, कुडाग ट उडियम में SBI को संपूर 150,% शियर धारता इस्तानान्ते लिशा की है तो अभी केनरा बैंक ने रूसी संयूक्त उड्यम में SBI को संपूर 40,% 50,% शियर धारता इस्तानानते लिशा की तो इसकुष्यन का a option , अब केनरा बैंक की स्ताबना कब हुई 1906 में इसका headquarter कहाँ पर ह और इसके प्रेजेंट टेम पे MD&CEO कौन है? LB प्रभाकर कौन है? LB प्रभाकर ने कुशिन है, हाली में UNESCO किस देश की लड़कियों को अंतरास्टी सिक्षा दिवस समर्पित करेगा? तो अंतरास्टी सिक्षा दिवस ये 24 जनवरी को मना जाता है, अभी UNESCO अफगानिस्तान की लड़कियों को इस बार का अंतरास्टी सिक्षा दिवस समर्पित करेगा? तो इस कुशिन का से ओप्सन सही है, अब UNESCO यानि की United Nation Educational Scientific and Cultural Organization इसकी स्टापना कव हुई? 1945 में इसका Headquarter कहां पर है? पैरिस में और इसके प्रजेन टाइम पर Head कौन है? आउड्रे अजॉले, कौन है? आउड्रे अजॉले, आपको पता है, अफगानिस्तान में अभी Taliban का सासन है, अफगानिस्तान पर चौथी छेत्री वारता ताजिकिस्तान में अभी होई थी, ग्र लास्ट वीडियो की कुशन का Answer, लास्ट वीडियो में आप से कुश्यन पूछा था कि हाली में दुनिया का सबसे मूली बान ब्रांड कौन सा बना है? तो अभी Amazing, दुनिया का सबसे मूली बान ब्रांड बना, यानि कि इस कुश्यन का A Option सही था और लगबग सभी students का Answer सही दिया मुश्ट लिश्ट लिश्ट लिए इसके बारे इन डिटेल में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा कोईशन के बारे में आपको जितना जादा से जादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते अब आपके लिए आज का कोईशन है हाली में किस ने होकी बिसुकप के इतियास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है चार आपसन दिये गए हैं इनमें से आपको अपना अनसर वताना है और इसके अलाबा हम हमारे फेसुक पेज़ पर प्रेवेस एर कोईशन डेली पोस्ट करत सकते हैं क्योंकि previous question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने career से related भी कोई problem है तो आप इंस्टाग्राम पर इंद्रेश RC i-n-d-r-e-s-h-r-c इंस्टाग्राम पर इंद्रेश RC सर्च करके आप मेरे साथ जुट सकते हैं और कोई भी doubt कोई भी confusion without any agitation discuss कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का target जरू याद रखना आज किस वीडियो का target है 40 से like का तो अगर यह video आपको अच्छा लगा है help लगा है तब आप इस video को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook ग्रूप हैं उन में आप इस video को share जरू कर दिया करो तो यह था आज का हमारा current affairs का video आपको यह video कैसा लगा प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने वारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लेजिए आपको इस channel से निश्चित ही मदद में लेगी जब भी आप इसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon बनके आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लि जिससे कि आपको daily morning में current affairs की वीडियो मिलती रहे next exam all based video thanks for watching